नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। एक बहुत ही बेहतरीन और महत्वपूर्ण सेशन के साथ आपके सामने उपस्थित हैं। जैसा कि आपको पता है कि 1948 में United Nations की स्थापना की गई थी और United Nations की जो स्थापना हुई थी, संयुक्त राष्ट्र की जो स्थापना हुई थी, उसके एक प्रमुख उद्देश्यों में से उद्देश्य था कि दुनिया के अंदर जो तीसरा विश्व युद्ध है वो ना हो, और दूसरा कारण था कि दुनिया भर के अंदर शांति स्थापित की जा सके। और उसके बाद तमाम तरह के प्रयास United Nations के द्वारा किए गए और दुनिया भर के स्तर पर तमाम काम इनके द्वारा किए जाते हैं, जिसके लिए United Nations के द्वारा अपनी तमाम एजेंसियों की या कहें संस्थाओं का सहारा लिया जा सकता, लिया जाता है। जैसे कि यूनिसेफ है, आप देखते हैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, आप देखते हैं यूएन वॉलंटियर्स, आप देखते हैं ADB, Asian Development Bank, International Monetary Fund, इस तरह की जो तमाम संस्थाएं हैं United Nations की, उनके द्वारा इसके साथ काम किया जाता है। और अब खबर निकल कर आई है कि United Nations की एक एजेंसी जो है वो शामिल थी इजराइल पर हमला कराने में। एक बहुत ही बड़ी बात है ये। और साथ में जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं, साथ में इजराइल के राष्ट्रपति, उनका क्या कहना है और इससे आखिर क्या प्रभाव पड़ सकता है और कौन सी ये एजेंसी थी, इसके बारे में आज हम विस्तार पूर्वक चर्चा करने वाले हैं। बात होगी UNRWA, जिसके बारे में बात हो रही है कि UNRWA ने साथ दिया था हमास का इजराइल के ऊपर हमला करने में। दिन था 7 अक्टूबर का। 7 अक्टूबर का जो अटैक हुआ था उसके अंदर UNRWA शामिल है। शामिल होने के बाद आप तमाम न्यूज़पेपर्स की खबरें देख सकते हैं। Reckless proposed ban on US funding for for UNRWA, जो फंडिंग मिलती थी इस संस्था को, उस फंडिंग को रोकने का तत्काल प्रभाव से फैसला किया गया है। अमेरिका ने फंडिंग रोक दी है। European Union wavers over funding UNRWA amid financial collapse fears. कुल मिलाकर यूरोपियन यूनियन आगे आया है कि अब हम इसे पैसा नहीं देंगे। क्या थी ये संस्था? तो हु आर वी, कौन है हम, ये आप UNRWA की वेबसाइट ही देखते हैं। तो क्या है ये संस्था, सबसे पहले इसको हम समझने का प्रयास करते हैं। संस्था का नाम है United Nations Relief and Work Agency, UNRWA। और स्पेशली ये बनाई किस लिए गई थी, अगर इसकी हम बात करें, for Palestine refugees in the Near East. कुल मिलाकर 1948 के अंदर बनकर तैयार होता है देश, नाम था जिसका इजराइल। और जब इजराइल बना था तो एक पहले देश हुआ करता था जिसका नाम था फिलिस्तीन। फिलिस्तीन को हटाकर इजराइल देश बनता है। ऐसी स्थिति में तमाम सारे फिलिस्तीन जो हैं वो विस्थापित होते हैं, उनको फिलिस्तीन छोड़कर जाना पड़ता है। फिलिस्तीन छोड़कर आसपास के इलाकों में ये लोग बस जाते हैं और इन्हीं लोगों के वेलफेयर के लिए इस संस्था का गठन किया गया था, United Nations Relief and Work Agency for Palestine refugees in Near East.
We provide assistance and protection for registered Palestine refugees, कि हम क्या काम करते हैं, हम असिस्टेंस देते हैं और साथ में प्रोटेक्शन सुरक्षा मुहैया कर, कराते हैं। किसके लिए? जो रजिस्टर्ड फ़लस्तीनी रिफ्यूजीज़ हैं, जो शरणार्थी हैं, उनके लिए विशेष रूप से हम ये काम करते हैं। 1948 के युद्ध के बाद इसका एस्टेब्लिशमेंट किया गया था, तब से ये काम कर रही है। UNRWA services are available to all those living in areas of operations who meet this definition. कुल मिलाकर फलस्तीनी रिफ्यूजियों के लिए काम करती है। कौन कौन से देश के अंदर, तो आप देखते हैं छोटा सा आपको यहाँ दिखाई देता है इजराइल। इजराइल के अंदर 1948 में जो रिफ्यूजी गए थे वो इजराइल के उत्तर में लेबनान के अंदर चले गए थे, सीरिया के अंदर गए, जॉर्डन है, वेस्ट बैंक है जो कि इजराइल के अंदर माना जाता है, इजराइल के पड़ोस में वेस्ट बैंक और गाजा जिसके अंदर फिलहाल युद्ध चल रहा है, इन सभी क्षेत्रों के अंदर फ़लस्तीनी लोग रिफ्यूजी बनकर चले गए थे। कितने लोगों के लिए ये संस्था काम करती है, तो इसके अंदर जो रजिस्टर्ड रिफ्यूजीज हैं उनकी संख्या है 5.9 मिलियन, लगभग 60 लाख लोग इससे रजिस्टर्ड हैं जिनकी सेवा खिदमत इसके द्वारा की जाती है। गाजा स्ट्रिप के अंदर है, जॉर्डन के अंदर कितने हैं, ये संख्या आप एक बार चाहें तो देख सकते हैं। नंबर ऑफ कैंप्स, कितने कैंप्स इन देशों के अंदर लगा रखे हैं इन लोगों के लिए, तो टोटल अट्ठावन कैंप इन तमाम देशों के अंदर लगाए जा चुके हैं। नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, बात करें स्कूल्स भी इनके द्वारा खोले गए हैं जिससे कि ये बच्चे पढ़ सकें, तो 706 की संख्या में स्कूल खोले हुए हैं इस संस्था ने, और जो स्टूडेंट्स इसके अंदर पढ़ते हैं लगभग पाँच लाख तैंतालीस हज़ार पचहत्तर के संख्या में जो स्टूडेंट्स हैं इन तमाम देशों के अंदर इस संस्था के अंतर्गत पढ़ते हैं। आगे बात करें एजुकेशन स्टाफ के बारे में, क्योंकि जब स्कूल्स खोले हैं, स्टूडेंट्स हैं, तो टीचर्स की और अन्य स्टाफ की भी आवश्यकता होगी। तो 19,725 एजुकेशन स्टाफ है और साथ में हेल्थ स्टाफ, क्योंकि हॉस्पिटल्स भी मैनेज किए जाते हैं, इनकी हेल्थ का भी ध्यान रखा जाता है। तो तीस हज़ार के करीब लगभग हेल्थ वर्कर्स इस संस्था के अंतर्गत तमाम देशों के अंदर काम करते हैं। और जब इतना सारा कुछ इस संस्था के द्वारा संभाला जाता है तो निश्चित रूप से पैसे के बिना ये संभव नहीं है। अब पैसा वो कहाँ से आता है, तो पैसा भी इसको फंडिंग के जरिए दिया जाता है और वो फंडिंग अब रुक चुकी है। निश्चित ही इस संस्था के अंदर जो लोगों को फायदा मिलता था उन्हें काफ़ी बड़ी मात्रा में नुकसान इससे होने वाला है। ऑन जनवरी 18 2024, जनवरी 18 2024 में बताया गया है कि लगभग 12 की संख्या में ऐसे एम्प्लॉयज़ हैं UNRWA के जिन्होंने हमास का समर्थन किया था। हमास का समर्थन किया था किस समय पर? जब इजराइल के ऊपर हमला किया गया था, क्योंकि ये संस्था हमास के साथ मिलकर कहीं बताई जाती है कि फलस्तीनियों का जब ये साथ दे रही थी तो हमास के साथ इसके कुछ लोग मिल गए बारह की संख्या में, और उन लोगों ने साथ दिया था इजराइल पर हमले का। UNRWA is the problem. अब इसराइल के द्वारा और पूरी दुनिया के द्वारा कहा जा रहा है कि UNRWA जो है वो कोई सॉल्यूशन नहीं है किसी समस्या का, बल्कि अपने आप में ही ये एक समस्या बन चुका है। आप देखते हैं UNRWA की फुल फॉर्म भी चेंज कर दी गई है, United Nations repository weapon agency, मतलब हमास के लिए वेपन्स की एजेंसी है ये, ऐसा लोगों के द्वारा बताया गया है। यूएन एजेंसी इन्वेस्टिगेट्स, अब United Nations की जो एजेंसी है उसकी तुरंत जो है वो जांच बैठ जाती है। United Nations के जो सेक्रेटरी जनरल वगैरह हैं उनकी सांस फूल जाती है इस मुद्दे को लेकर तुरंत कि ऐसा आखिर हुआ कैसे, तुरंत से जांच बिठा दी जाती है। The Israeli authorities have provided UNRWA with information. Israel की जो अथॉरिटीज़ हैं वो जांच कर रही हैं इस सभी मामले की। इन्होंने United Nations को बताया कि ऐसे ऐसे आपकी एजेंसी इन्वॉल्व है और तुरंत जो है जांच बिठा दी जाती है। United Nations के जो सेक्रेटरी जनरल है, नाम है जिनका एंटोनियो गुटेरस, वो सीधे सीधे जांच के आरोप देते हैं कि जल्दी से एक टीम गठन करने के बाद इसकी जांच की जाए जिससे कि पता लगाया जा सके। इसी के बाद जो तमाम देश हैं वो फंडिंग अपनी रोकनी शुरू कर देते हैं। US halts funding for UN agency amid claims staff took part in seven October attacks. America ने जो है फंडिंग इसकी रोक दी। इससे पहले असल में हम बात करते हैं थोड़ी बाइडन के बारे में। बाइडन को माना जाता है थोड़े से ये डेमोक्रेटिक पार्टी के ये लीडर हैं और जाने जाते हैं पूरी दुनिया की थोड़ी बहुत भलाई के लिए। हालांकि अमेरिका कभी दुनिया की अपने फ़ायदे के बिना भलाई नहीं कर सकता या सहायता नहीं कर सकता, लेकिन फिर भी बाइडन के द्वारा इनका फंड जो है वो चालू किया गया था। लेकिन इससे पहले, बाइडन से पहले जो ट्रंप हुआ करते थे, ट्रंप का नज़रिया फ़लस्तीन को लेकर बिल्कुल ही अलग था। पैलेस्टाइन को लेकर जो नज़रिया था, जैसे ही वो सत्ता के अंदर आए थे उन्होंने इस एजेंसी की फंडिंग तुरंत ही रोक दी थी। और उसके बाद एक लंबे समय के बाद बाइडन सत्ता में वापस आते हैं और बाइडन सत्ता में वापस आने के बाद इनकी 235 मिलियन डॉलर की जो सहायता है उसको रिस्टोर करते हैं, फिर से शुरू करते हैं। जब ट्रंप ने इनकी फंडिंग रोकी थी तो काफ़ी ज़्यादा मजाक भी ट्रंप का बनाया था। कुछ इस प्रकार के मीम्स शेयर हुए थे मार्केट के अंदर, the most power की फल फ़लस्तीन के स्कूल में टीचर पढ़ा रही है स्टूडेंट्स को कि दुनिया के अंदर सबसे पावरफुल वेपन यदि कोई है तो वो है एजुकेशन, और ट्रंप इनकी फंडिंग रोक देते हैं कि मैं इन्हें वेपन क्यों दूं, मैं इनका वेपन रोक रहा हूं। इस तरह से मजाक भी इनका बना था, लेकिन हालांकि बाइडन के द्वारा इनकी फंडिंग को रिस्टोर कर दिया गया था। अब कौन से देशों से इनको फंड मिलता है? आपको लग सकता है कि फ़लस्तीन नाम का देश है, तमाम जो ओआईसी के मेंबर्स हैं, जो इस्लामिक राष्ट्र हैं, वो समर्थन देते हैं तो वही सबसे ज़्यादा फंडिंग देते होंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। आप देखते हैं America, western world, America plus America के सहयोगी देश वही सबसे ज़्यादा फंडिंग देते हैं।
यूनाइटेड स्टेट्स है सबसे ऊपर, उसके बाद जर्मनी, जर्मनी के बाद European Union, Sweden, Norway, Japan, France. France तक अगर आप देखें जो टॉप फंडिंग देने वाले देश हैं वो सारे के सारे अमेरिका और उसके सहयोगी देश ही हैं। उसके बाद किसी मुस्लिम राष्ट्र का नंबर आता है सऊदी अरेबिया, जो कि बहुत थोड़ी सी फंडिंग देता है। उसके बाद तुर्की आप देखते हैं, तुर्की जो कि खुद को इस्लामिक राष्ट्र का मसीहा बनाता है, तुर्की की फंडिंग भी बहुत थोड़ी सी जाती है। उसके बाद पाकिस्तान जैसे जो देश हैं उनका तो कहीं नाम भी यहाँ दिखाई नहीं देता है, क्योंकि खुद कटोरा लिए पाकिस्तान बैठा है, किसी दूसरे को आखिर फंड करेगा क्या। ऐसी स्थिति में जब खबर निकल कर आई कि इजराइल के ऊपर हमला इस एजेंसी के द्वारा कराया गया है या फिर सहायता की गई है, तो अमेरिका और उसके तमाम सहयोगी देश यदि अपनी फंडिंग रोक देते हैं तो ऐसी स्थिति में जो सहायता का काम किया जाता है इस एजेंसी के द्वारा उसका क्या होगा। अभी तक की बात करें तो America, Germany, Switzerland, Canada, Netherlands, UK, Italy, Australia, Finland समेत तमाम देश जो हैं वो अब तक अपनी फंडिंग रोक चुके हैं। लगभग छह सौ सड़सठ पॉइंट दो मिलियन डॉलर की जो इनकी फंडिंग है वो रुक चुकी है। इससे निश्चित ही एक संकट पैदा होने वाला है। लोगों के द्वारा सोशल मीडिया पर बताया जा रहा है कि United Nations की गाड़ी आपको यहाँ दिखाई देती है और हमास के जो लड़ाके हैं इस United Nations की गाड़ी का इस्तेमाल कर रहे हैं। लोग कहते हैं कि unrwa कुछ नहीं है बल्कि unrwa ही हमास है। अब डिफंडिंग की जब बात होती है तो तमाम और भी देश जुड़ चुके हैं, लगभग 15 से ज़्यादा देश अब तक ऐसे हैं जो अपनी फंडिंग रोकने का ऐलान यहाँ पर कर चुके हैं। और इजराइल के द्वारा जो दावा किया जा रहा है वो ये है कि सिर्फ 12 नहीं बल्कि 1200 unrwa का स्टाफ ऐसा है जो कि हमास के साथ जुड़ा हुआ है और इजराइल के विरोध में गतिविधियां करता है। अबाउट 1200 unrwa staff और 10% कुल जो स्टाफ है उसका 10% इन्वॉल्व है हमास के साथ। इसीलिए कहा जा रहा है कि इजराइल ये जो unrwa है यही हमास है। वॉर ऑन गाजा की बात करें, Netanyahu says unrwa mission must be terminated. इसीलिए कहते हैं नेतन्याहू कि ये unrwa को तत्काल प्रभाव से टर्मिनेट कर देना चाहिए, बिल्कुल टर्मिनेट कर देना चाहिए। ऐसी स्थिति में जब इजराइल की यदि हम बात करें थोड़ी सी, तो इजराइल कहां पर फिलहाल खड़ा हुआ है। इजराइल के ऊपर एक हमला होता है, हमला जो है वो भी एक आतंकी हमला निश्चित तौर पर पूरी दुनिया मानती है कि जब ये हमला हुआ था 7 अक्टूबर को, ये बिल्कुल एक आतंक, आतंकी हमला हुआ करता था, आतंकी हमला था, क्योंकि अचानक से पूरी ताकत के साथ इजराइल के ऊपर ये हमला किया गया था और बर्बरतापूर्ण व्यवहार भी किया गया था। लेकिन उसके बाद इजराइल के द्वारा जो किया जा रहा है, हालाँकि वो भी मानवता के नज़रिए से बिल्कुल ठीक नहीं है, लेकिन फिर भी इजराइल के पास एक बहाना है बोलने का कि मैं इस हमास को इसीलिए मार रहा हूँ क्योंकि यदि मैं ना मारूं तो ये मुझे ना जीने देंगे। लेकिन ऐसी स्थिति में हमास भी कोई कम नहीं है, हमास भी इस युद्ध को बिल्कुल रोकना नहीं चाहता है। ऐसी स्थिति में टर्मिनेट करने की बात की जाती है एक ऐसी संस्था की जो कि बहुत बड़ी स्तर पर फलस्तीनियों की सहायता करती थी। जब उस एजेंसी का चंदा रुकेगा, फंड रुकेगा, तो क्या होगा ऐसी स्थिति में? More than one million children in the besieged Gaza Strip now required mental health support. Gaza के अंदर रहने वाले more than one million children, 10 lakh से ज़्यादा बच्चे ऐसे हैं जिन्हें फिलहाल मेंटल हेल्थ सपोर्ट की ज़रूरत है। तो ऐसी स्थिति में यदि फंडिंग टर्मिनेट होगी तो इस संस्था के ऊपर जो तमाम लोग निर्भर किया करते थे, जिन तमाम लोगों की इस संस्था के द्वारा मदद की जाती थी, उनका भविष्य जो है वो अनिश्चित हो चुका है। समस्याएं उनके लिए बढ़ चुकी हैं। कहा जा सकता है कि चंद लोगों की वजह से इस यूए एजेंसी के जब खबर निकल कर आई है तो निश्चित ही कुछ ना कुछ लोग जरूर इसके अंदर शामिल होंगे, क्योंकि बिना एक प्राइमरी जांच के ये कदम उठाना पॉसिबल नहीं है कि फंडिंग रोक दी जाए। लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है कि सभी लोग शामिल हों हमास के साथ में, लेकिन कुछ लोगों की वजह से, जैसी ये कहावत है कि एक मछली भी पूरे तालाब को गंदा कर सकती है, ऐसी स्थिति में 12 लोगों की बात निकलकर सामने आई है। लेकिन इन 12 लोगों की वजह से जो लाखों लाख लोग जिनकी सहायता की जाती थी इस एजेंसी के द्वारा, उनके भविष्य के ऊपर एक सवालिया निशान खड़ा हुआ है। आपकी क्या राय है इस बारे में कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं। उम्मीद है साथियों पूरा सेशन आपको अच्छी तरह से समझ में आया हो, पसंद आया हो। वीडियो को लाइक करना, अपने साथियों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर चैनल पर पहली बार पधारे हैं तो परिवार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।